अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। और आज मैं बात करने वाला हूँ web development के road map की, जिसमें मैं डिस्कस करूँगा php को, कि आप php सीखते हुए किस तरीके से web development कर सकते हैं और वेब डेवलपर बन सकते हैं। आज की इस वीडियो में बात करूँगा web development करते हुए आप php के थ्रू आप किस तरीके से काम कर सकते हैं और php के अंदर आप जॉब कैसे ले सकते हैं। मैं सिर्फ php की बात नहीं करूँगा, मैं बात करूँगा इसके अंदर आपको फ्रंट एंड कैसे हैंडल करना है और बैक एंड को किस तरीके से हैंडल करना है विद php। तो I hope ये आपको वीडियो पसंद आएगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा, सबसे पहले आपको सीखनी चाहिए H T M L. H T M L इसलिए क्योंकि लाजमी है, आप जो वेबसाइट बना रहे हैं, जो फॉर्म बना रहे हैं, उसका स्ट्रक्चर आपको डिफ़ाइन करना है। जब तक आप स्ट्रक्चर डिफ़ाइन नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो एच टी एम एल आप सीखेंगे, उसके बाद फिर आप सीखेंगे सी एस एस, जो कि आपका डिज़ाइनिंग का पार्ट होगी। आपकी वेबसाइट का लुक कैसा है, उसमें कलर कौन सा चल रहा है पूरी वेबसाइट के अंदर, फ़ॉन्ट को आपने साइज़ कैसे चेंज करना है, उसकी फ़ॉन्ट का कलर कैसे चेंज करना है, टेक्स्ट कैसे चेंज करना है, उसका साइज़ कैसे चेंज, चेंज करना है उस टेक्स्ट का, ये सब चीज़ें आप सी एस एस से करेंगे। आप एच टी एम एल और सी एस एस को अगर आप अगर आप बिल, बिल्कुल न्यू हैं, बिगनर हैं, तो आप H T M L C S S पे आप इतना सीखें, बेसिक से थोड़ा सा और अच्छा सी एस एस के अंदर आप थोड़ा सा टाइम दें। एच टी एम एल आपकी वन वीक में कंप्लीट हो जाती है, इतनी हो जाएगी कि आप इजीली काम कर सकते हैं। और उसके बाद फिर आप सी एस एस इतना सीखें। अब मैं सी एस एस की अगर बात करूँ तो सी एस एस आपको अच्छी खासी तो नहीं, इतनी आनी चाहिए कि आप अपनी एक वेबसाइट को बना सकते हैं। जो वेबसाइट में जो फंडामेंटल चीज़ें होती हैं वो लगा सकते हैं। अगर आप वो लगा लेते हैं तो आप इतनी सी एस एस करना बहुत है आपके लिए। आप सी एस एस और एच टी एम एल करते हुए आपको तीन से चार प्रोजेक्ट्स बनाने चाहिए स्टार्ट के अंदर, जो कि काफ़ी आपके लिए जो है वो बहुत ही कारआमद साबित होंगे। लाइक अगर मैं बात करूँ तो आपको काफ़ी इससे जो है वो मोटिवेशन मिलेगी कि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, आपको चीज़ें पता चलेंगी किस तरीके से क्या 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 लगा चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें आपको सी एस एस के थ्रू आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको क्या क्या चीज़ें कैसे करनी है। और जब आप प्रोजेक्ट्स बनाएंगे तो आपको मोटिवेशन भी आएगा, कॉन्फिडेंस मिलेगा। तो ये सारे काम आपको आहिस्ता आहिस्ता करने हैं, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं मचानी। ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, ट्रिक है कि आप जल्दबाजी मत मचाएँ, धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता उस चीज़ को सीखिए। H T M L C S S करने के बाद फिर आप javascript सीखें। अगर आप पी एच अगर आप कंप्लीट वेब डेवलपर बनना चाहते हैं, जिसे हम फुल स्टैक डेवलपर कहते हैं, लाइक फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों का जो काम कर सकते हैं आप, उसको हम फुल स्टैक डेवलपर कहते हैं। अगर आप वो बनना चाहते हैं तो आप javascript से बेसिक्स से थोड़ी सी एडवांस सीख लें, like H T M L, DOM वगैरह ये सब सीख लें। बेसिक्स में अगर मैं बात करूँ तो आपको वेरिएबल्स कैसे बनाने हैं, उनको इनिशियलाइज कैसे करना है, डिक्लेयर कैसे करना है, ये सब चीज़ें आप सीख सकते हैं। If else, loops और स्विच के स्टेटमेंट्स, ये सब चीज़ें आपने सीखनी है। एच टी एम एल, डोम उसके बाद फिर आपने सीखनी है। इन सब के बाद फंक्शंस क्या काम करते हैं, इवेंट हैंडलिंग कैसे कहते हैं, ये सारे चीज़ें आपने बेसिक्स में सीखनी है।
इन सबको चीज़ें सीखने, इन सब चीज़ें सीखने के बाद फिर आप मूव कर जाएं। आप अगर आपको php की तरफ जाना है तो लाइक अगर php सीखें, php basics में आप इतना सीखें और php के साथ आप mysql लाजमी सीखें। अब मैं आपको बताऊं php के अंदर जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको डेटाबेस का कनेक्शन कैसे करना है वो आप सीख सकते हैं। एक फॉर्म में जो क्रूड ऑपरेशन जो परफॉर्म करते हैं वो कैसे कर सकते हैं वो आप सीख सकते हैं। डेटा के अगर आपको फैच करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, डेटा गेट करना है या डेटा सेट करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं php के थ्रू। अगर मैं कोई फॉर्म सबमिट कर रहा हूँ वो फॉर्म सबमिट होकर मेरे डेटाबेस में जाना चाहिए, तो ये सारी चीज़ आप php के थ्रू कर सकते हैं। आप php में ये सब करने के बाद अगर आप php की तरफ यानी बैकएंड की तरफ मूव करना चाह रहे हैं या फुल स्टैक यानी फ्रंट एंड बैक एंड दोनों को कवर करना चाहते हैं, तो आपको इसके ऊपर कम से कम जो है टू से थ्री मंथ्स यानी थ्री मंथ्स तो आपको लाजमी देने होंगे इस पूरे प्रोसेस के अंदर। और अच्छे से सीखने के बाद फिर आप किसी प्लेसमेंट या जॉब की तरफ जो है वो आ, जा सकते हैं। उसके उससे पहले अगर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो है वो basic H T basic H T M L C S S सीखने के बाद, सी एस एस सीखने के बाद, javascript सीखने के बाद, php में बेसिक्स को और अच्छा करने के बाद एक दो प्रोजेक्ट्स अगर आप बना लें कोर php के ऊपर, तो फिर ये अच्छा हो जाएगा, आपको काफ़ी हेल्प आउट करेगा प्लेसमेंट के लिहाज से भी और जॉब के लिहाज से भी। इसके बाद अगर मैं आपको बताऊं तो आप जा सकते हैं लारावेल पे। अब लारावेल क्या है, बेसिकली ये php का फ्रेमवर्क है जो कि आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा रोबस्ट फ्रेमवर्क है php का लारावेल। और लारावेल को यूज़ करते हुए आप जो है वेब एप्लीकेशंस ईजिली बना सकते हैं और बड़ी बड़ी एप्लीकेशंस वेब एप्लीकेशन जो है वो ईजिली हैंडल हो रही हैं लारावेल पे। और लारावेल बहुत ही पॉपुलर है। php basic सीखने के बाद आप मूव कर सकते हैं लारावेल पे, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि php में जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के कॉन्सेप्ट हैं वो आपको आने चाहिए। जब आप ये सीख लेंगे तो आपको लारावेल सीखने में बहुत आसानी होगी, वरना आप घूम जाएंगे लिटरली। तो इस चीज़ को आपने लाजमी ध्यान में रखना है। आप php को अगर फॉलो कर रहे हैं, web development करना चाहते हैं php के अंदर, तो आप बनना चाहते हैं वेब डेवलपर बनना चाहते हैं php के अंदर, या आप php के अंदर web development करना चाहते हैं तो ईज़िली इस तरीके से कर सकते हैं। ये कंप्लीट रियल पाथ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब चीज़ें करने के बाद ही आप php developer बन सकते हैं। और अगर मैं बात करूँ डेटाबेस की, तो डेटाबेस में आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं mysql। mysql php को यूज़ करते हुए बहुत ईजी है और आपको बहुत सारा काम इजीली मिल जाता है। लारावेल के थ्रू अगर आपने डेटाबेस कनेक्ट करना है तो वहाँ पे भी आप mysql या मोंगोडीबी वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी आप अगर बिगनर हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप mysql सीखें और mysql पे काम करें। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। मैं इस वीडियो को इतना ही रखूँगा और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।